करती हूँ कि आप लोग मुझे बोलने देंगे और मेरी बात पूरी करने देंगे एंकर सहित।
बिल्कुल मैडम जी,
सबसे पहले बात यह कि माननीय एकनाथ जी शिंदे ने पूरे आ, पूरी लगन से एनडीए का काम किया है और सभी उम्मीदवारों का काम किया। हमारे जो मित्र पक्ष है, अजीत दादा पवार गुट हो या बीजेपी, किसी कोई भेदभाव नहीं किया। हम एक परिवार की तरह हमने काम किया है। और जहां तक सवाल माननीय एकनाथ जी शिंदे का है तो वो कोई इस प्रकार की बार्गेनिंग में रुचि नहीं रखते। हालांकि कैबिनेट मिनिस्ट्री मिलता तो और खुशी होती, मगर हम काम जैसे खुद डॉक्टर श्रीकांत शिंदे जो बेटे हैं सीएम के, उन्होंने कहा कि मुझे कोई मिनिस्ट्री नहीं चाहिए, मैं पार्टी का काम करना चाहता हूं, पार्टी को बढ़ाना चाहता हूं। तो ये सब बातें हैं, ये होती रहेंगी, मगर काम करना है। और श्रीरंग बारणे जी भी थर्ड टाइम के मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट है, स्वाभाविक है उनको लग सकता है कि कोई अपनी बात एक्सप्रेस करे, ये बात रखने का अधिकार है, चाहे वो प्राइवेटली रखे या थोड़ा बहुत मीडिया में बोल दे, मगर फिर भी हम एनडीए के साथ है, पूरे डट के खड़े रहेंगे और कोई नाराजगी नहीं है। और हमें आशा है कि नेक्स्ट एक्सपांशन में और भी हमें कैबिनेट बर्थ मिलेगा।
चेक कर लीजिए, कहीं ये तो नहीं है कि इन, इनमें से कुछ सांसदों की बात इनमें से कुछ सांसदों की बात उद्धव ठाकरे के गुट से हो रही हो, कहीं ऐसा तो नहीं है, क्योंकि मामला तो वहां भी फंसा हुआ है ना।
नहीं नहीं, बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है। और देखिए देखिए वहां उद्धव ठाकरे के गुट में क्या चल रहा है वो मुझे पता नहीं है, वहां की भी बातें आपके प्रसार माध्यमों के द्वारा हमें पता चल रहा है, मगर ऐसी कोई बात नहीं, कोई भी खासदार कोई भी विधायक हमारा उद्धव ठाकरे के पास नहीं जाएंगे, सभी एकनाथ शिंदे जी के साथ डट कर खड़े हैं। और आगे जो कोई एक्सपांशन होगा, देखिए केंद्र सरकार में बहुत सारी बातें होती है, कोई ये सिर्फ मिनिस्ट्री नहीं है, कॉरपोरेशन है, ऐसी बहुत सारे और भी संधि हमें मिलेगी।
जी, मैं रिएक्शन ले लेता हूं विवेक श्रीवास्तव से और अनवर पाशा भी हैं। पहले अनवर पाशा के पास चले जाता हूं। प्रोफेसर अनवर पाशा, प्रोफेसर अनवर पाशा, आरजेडी की तो कोई खास सीटें आई नहीं इस बारी लोकसभा चुनाव के अंदर, हो अल्लाह बहुत हुआ, लेकिन अब एनडीए की सरकार बनी हुई है तो साइड इफेक्ट होने लाजमी है। आपके यहाँ भी ब्लेम गेम चल रहा है, जिस पप्पू यादव को आपने हरवाने की कोशिश करी वो पप्पू यादव जीत गया। अब वो कह रहा है कि मुझसे बड़ा नेता कौन बिहार का, कह रहे हैं मैं तेजस्वी से बड़ा हूं।
अमीश जी, <clears throat> मैं ये उम्मीद कर अमीश जी मैं ये उम्मीद करता हूं कि बिना इंटरप्शन के जो भी समय आपने दिया है मुझे बोलने देंगे। और जो इंटरप्टर्स आपके बैठे हुए हैं, जो पैनलिस्ट, उनसे भी मेरा अनुरोध है कि मैंने इंटरप्ट नहीं किया है, मुझे बोलने दीजिए। देखिए, आप जो भी परसेप्शन चाहें बनाएं, सच यह है कि हम बिहार की लार्जेस्ट पार्टी हैं, आरजेडी बिहार की लार्जेस्ट पार्टी है और वोट जो शेयर है वो सबसे ज़्यादा हमारा है। और आप 25 में देख लीजिएगा कि हमारा दमखम जो भी है वो आप देख लीजिएगा। रही बात पोर्टफोलियो या मंत्रालय के डिस्ट्रीब्यूशन की, तो ये प्रधानमंत्री का प्रीरोगेटिव है। वो जिसे चाहे झुंझुना पकड़ाएं, जिसे चाहे तोप पकड़ाएं, वो उनका प्रीरोगेटिव है।
और ये डिपेंड करता है एलाइज पे कि वो उसको अपमान समझते हैं या सम्मान समझते हैं, वो ये मुद्दा उनका है, हमें उसके बारे में कुछ कहना नहीं है। हमें इस बिहार की जनता के हवाले से ज़रूर ये कहना है कि बिहार की जनता पिछले दस वर्षों से स्पेशल पैकेज के लिए बिहार के लिए इंतजार कर रही है। बिहार की जनता बिहार को स्पेशल राज्य का दर्जा का इंतजार कर रही है। उसके अलावा बिहार की जनता की जो समस्याएं हैं वो रोजगार से जुड़ी हुई हैं। क्या ये मंत्रालय जो दिए गए हैं, क्या रोजगार पैदा करने वाले मंत्रालय हैं? ये भी जवाब देना पड़ेगा नीतीश जी को। ये भी जवाब देना पड़ेगा कि जो वादा किया गया था कि हम पूरे भारत में जातीय जनगणना कराएंगे, जो वंचित समाज है उसको न्याय दिलाएंगे, उसके लिए हमने जो बिहार के तर्ज पर 75 प्रतिशत जो रिजर्वेशन की सीमा बढ़ाई है ताकि वंचित समाज को उनका अधिकार मिल सके, वो पूरे देश के स्तर पर हो। हम ये चाहेंगे कि नीतीश जी इस मुद्दे को उठाएं और साथ ही साथ हम ये भी चाहेंगे कि 75 प्रतिशत जो हमने बिहार में दिया है रिजर्वेशन, उसको कॉन्स्टिट्यूशन के 19 शेड्यूल में उसको डाला जाए ताकि उसको बाद में कभी भारतीय जनता पार्टी छेड़खानी छेड़खानी न कर सके और उसमें किसी भी तरह की बदलाव करके आरक्षण को खत्म न करे।
ठीक है, ठीक है। अनवर भाई साहब, आपने लंबी बात अपनी रखी। मैं मैं जवाब मैं मैंने मैंने जो आपसे प्रश्न पूछा था, पप्पू यादव पप्पू यादव का जीतना, पप्पू यादव का नहीं नहीं सवाल सवाल का जवाब भी देना पड़ेगा।
ये बिहार के जनता की ये आकांक्षाएं हैं, ये आकांक्षाएं हैं। एक एक आप आप पांच पांच सेकंड पांच सेकंड आप पांच सेकंड आप मुझे दें।
पप्पू यादव का जीतना, पप्पू यादव का जीतना और उनके समर्थकों का यह क्लेम करना कि वो तेजस्वी से बड़े नेता हैं बिहार के, आप उसको कैसा मानते हैं?
पप्पू यादव जी, पप्पू यादव जी, अगर भारतीय जनता पार्टी पप्पू यादव जी की बहुत ही हितैषी है तो दे दे उनको मिनिस्ट्री, होम मिनिस्ट्री दे दे उनको, फाइनेंस दे दे उनको, रक्षा मंत्रालय दे दे उनको, आप दे दीजिए ना।
भारतीय जनता पार्टी नहीं, पप्पू यादव के समर्थक भाई।
नहीं, आपको हमदर्दी है ना उनसे, तो दे दीजिए आप उनको।
ओके, Shehzad Poonawala, Shehzad Poonawala, Shehzad Poonawala.
हम चाहेंगे कि आप उनको
अब पाशा जी
पाशा
मिनिस्ट्री दे दें,
मेरी बातों को,
पाशा जी, अब आपने अपनी बात को रख लिया।
वो अगर आपको ज्वाइन करते हैं आप दे
पाशा जी
ओके, शहजाद पूनावाला,
दीजिए उनको मिनिस्ट्री।
अब मुझे मुझे उम्मीद है कि ध्यानपूर्वक बिना हस्तक्षेप के सुनने का दम रखेंगे पाशा जी।
Shehzad Poonawala नहीं, वो आराम से बैठते हैं।
पाशा जी, सबसे पहले तो 2012-13 में स्पेशल स्टेटस और स्पेशल कैटेगरी स्टेटस यूपीए की सरकार ने समाप्त कर दिया। और पता है कब? जब आरजेडी को 2009 में चार सीटें मिली थी, तब आप लोगों को झुंझुना थमाते हुए 2009 की सरकार में आप हिस्सा नहीं थे, आपको याद होगा। आरजेडी के मुखिया को भी अपमानित किया था और समाजवादी पार्टी के मुखिया और अमर सिंह को तो किस प्रकार से गेट क्रैशर कहकर बाहर निकाल दिया था। दोनों यदुवंशी पार्टियों को झुंझुना थमाकर बेइज्जत करके बाहर कर दिया था। और उस समय पर स्पेशल कैटेगरी और स्पेशल कैटेगरी स्टेटस यूपीए ने समाप्त करवा दिया।
नहीं, अमर सिंह ने तो ऑन रिकॉर्ड वो बात कही भी थी।
उसके बावजूद भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने राज्यों को जो पैसा डेवोल्यूशन से मिलता है उसको 31 फीसद से बढ़ाकर 41 परसेंट किया। और पाशा साहब, मैं आपसे सिर्फ इतना पूछना चाहता हूं, भाजपा को तो पप्पू यादव जैसे जंगल राज लाने वाले लोगों में कोई रुचि नहीं है, पर प्रियंका वाड्रा बुलाकर उससे सेल्फी खिंचवा रही है। अब आप बता दीजिए कि आपके गठबंधन के कैंडिडेट को हराने वाला, हमारे यहां से ही गई थी बीमा भारती जी, उनको हराने वाला वो आपके लिए ज्यादा प्रियंका वाड्रा जी के लिए प्रिय है। यहां महाराष्ट्र में भी वही कहानी है, मनीषा जी बताएंगी। सांगली में एमवीए के कैंडिडेट को हराने वाला विशाल पाटिल कांग्रेस में तुरंत जाकर ज्वाइन कर लेता है। ये तो इनका गठबंधन है। और इसीलिए मैं आपसे पूछना चाहता हूं और अमित जी से भी पूछना चाहता हूं, एलओपी पर क्या आपको कांग्रेस ने पूछा था, हाँ या ना?
लेकिन लेकिन LOP LOP Congress single largest, Congress इनके गठबंधन में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है।
नहीं, मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको अमित जी एक सेकंड, एक अमीश जी एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक अमीश जी आप क्यों डिफेंड कर रहे हैं मुझे?
नहीं नहीं, देखिए पॉइंट, ये पॉइंट नहीं, मैं डिफेंड नहीं कर रहा, पर कांग्रेस इस नहीं नहीं
एक सेकंड अमीश जी, मैं आपको अच्छा, मेरा तर्क इसके पीछे समझिए, मेरा तर्क समझिए, मेरा तर्क समझिए एक सेकंड, मैं मैं तर्क समझ,
जी जी, आपका क्या तर्क, तर्क समझाइए।
मुझे जवाब मुझे जवाब मुझे जवाब
तर्क ये है कि ये एक second, please don't disturb, please
एक
देने का अवसर
Amish
second, let let him explain,
दीजिए, मुझे
ji problem यही है
let Shehzad
जवाब देने का अवसर दीजिए।
ना,
Shehzad Shehzad को 10 सेकंड दीजिए। Shehzad, you can explain.
BJP की 240,
आपने सवाल आपने सवाल पूछा है मुझसे, जवाब मैं देना चाहता हूं।
अरे बीच में अमीश जी ने अपना एक काउंटर डाला तो अमीश जी को जवाब ना दे, वो शो चला रहे, एंकर है इस शो के सबसे बड़े करता धरता है, आपसे बड़े हो गए, आपसे बड़े हैं ना, छोड़िए अब सुनिए।
आपने सवाल पूछा है मुझसे, अरे आपने पूछा है सवाल, आपने मुझसे सवाल पूछा है, एलओपी एलओपी के बारे में आपने सवाल
अरे भाई मैं जवाब दे दूं अमीश जी।
एक सेकंड, एक सेकंड, अरे आप जो बात बोल रहे हो मैंने बोल दिया अनवर पाशा।
पूछा है, आपने मुझसे सवाल पूछा है ना, मुझे जवाब देने दीजिए।
एक सेकंड अनवर पाशा 10 सेकंड रुकिए ना, audio down, okay, make your point, make your point Shehzad.
Amish ji, हमारी बीजेपी की 240 सीट्स है, इंडिया अलायंस बोलते हैं हम 234 आगे, बहुत करीब आगे, इंडिया अलायंस का नंबर गिनाते हैं ना, वरना तो कांग्रेस का 99 है और समाजवादी का 37 है, इनका तो 4 है ना, हम तो इनसे सौ गुना बड़े हैं।
240 है, यस जी।
तो मैं इसीलिए पूछ रहा हूं इनसे कि 240 और 234 जब आप गिनाते हो तो 234 को एलओपी नहीं पूछेंगे आप? ये तर्क है इनका। अब तो सारे निर्णय सारे निर्णय एक साथ खाएंगे, कस्में वादे एक साथ लेंगे और पूछा तक नहीं।
अच्छा, ये ये पॉइंट है आपका, ये ओके ओके ओके, मैं जवाब ले लेता हूं। एक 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 अनवर पाशा, अनवर पाशा।